अध्याय छः। संख्याओं में भी है खेल। प्लेइंग विथ numbers संख्याएँ बूझना। अक्सर जब हम संख्याओं पर संक्रिया जैसे जोड़, गुणा आदि करते हैं तो हमें संख्या तथा उसके अंकों के मान पता होते हैं। क्या होगा अगर हमें संख्याओं तथा उनके अंकों के मान पता न हो? यदि हमारे पास A, M, P, N, P Q, M N, A B C जैसी संख्याएँ हों जिनका प्रत्येक अक्षर किसी एक अंक को प्रदर्शित करता हो तो हम इन अंकों के मान पता करने की संभावनाएँ कैसे सोच सकते हैं? यदि हम ऊपर दी गई एक अंक की संख्या ए, एम, पी, एन के बारे में सोचें तो हम जानते हैं कि ये अंक शून्य से लेकर नौ तक हो सकते हैं। यदि हम दो अंकों की संख्या पी क्यू तथा एम एन के बारे में सोचें तो पी, क्यू, एम तथा एन भी शून्य से नौ के बीच होंगे। पी क्यू में क्यू इकाई के स्थान का अंक तथा पी दहाई के स्थान का अंक होगा। अतः यह संख्या वास्तव में दस पी धन क्यू होगी। इसी प्रकार एम एन संख्या दस एम धन एन से व्यक्त होगी। तीन अंकों की संख्या जैसे ए बी सी का मान सौ ए धन दस बी धन सी होगा। अब आप सब भी ऐसी ही कुछ संख्याओं जैसे M L, X Y, A B, P Q M, X Y Z को उनके स्थानीय मान के अनुसार प्रदर्शित कीजिए। कुछ चार अंकों की संख्याओं के बारे में भी सोचिए। करके देखें। एक, यदि a बराबर तीन, b बराबर चार, c बराबर पाँच, d बराबर शून्य हो और किसी अंक का उपयोग एक बार ही करें तो इनसे बनने वाली पहला सबसे बड़ी संख्या कौन सी होगी? दूसरा, ए बी सी डी व ए डी बी सी में से कौन सी संख्या बड़ी होगी? तीसरा, सबसे छोटी संख्या कौन सी होगी? क्या वह तीन अंकीय होगी या चार अंकीय? चौथा, डी बी ए सी का मान कितना होगा? ये कितने अंकों की संख्या होगी?
दो, यदि a बराबर एक, b बराबर दो, c बराबर तीन, d बराबर चार हो तो पहला ए बी गुणा सी डी का मान ज्ञात कीजिए। दूसरा ए बी धन सी डी कितना होगा?